Hey guys, welcome to Success Dilip. मैं दिलीप कुमार, स्वागत है आपका इस वीडियो में। तो दोस्तों आज की वीडियो में जो हम रिक्वायरमेंट की बात करने जा रहे हैं वो निकाली गई है डीएमआरसी की तरफ से, यानी कि दिल्ली मेट्रो रेल कॉरपोरेशन की तरफ से वेरियस पोस्ट पर वैकेंसीज आउट की गई है। तो जितने भी कैंडिडेट एलिजिबल हैं इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक पूरा देखेगा। फुल प्रोसेस इस वीडियो में डिस्कस करने वाले, एज लिमिट क्या रहेगा आपका, सिलेक्शन प्रोसेस क्या रहने वाला है, क्या क्वालिफिकेशन है, कितनी पोस्ट पर वैकेंसीज आउट की गई है, अदरवाइज इसका फॉर्म कैसे फिल करना है। मैं पहले ही बता दूं इसका जो सिलेक्शन प्रोसेस है कोई भी एग्जाम नहीं होगा, बिल्कुल इंटरव्यू बेसिस पे आपका यहाँ पर सिलेक्शन होगा और उसी के आधार पर यहाँ पे शॉर्ट लिस्टेड किया जाएगा। अदरवाइज यहाँ पे ना ही कोई एप्लीकेशन फ़ी लगने वाला है। तो चलिए हम वीडियो को शुरू करते हैं।
और एक बात गाइस, अगर आप इस चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस कर दें गवर्नमेंट जॉब की इसी तरह पल पल की अपडेट पाने के लिए।
तो गाइस ये सबसे Official website का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और वहां से कई सारे आपको इन्फॉर्मेशन यानी कि Official Notification की आपको यहां पर लिंक मिल जाएगी। देख सकते हैं ये जितनी जितनी पद पर वैकेंसीज आउट की गई है टोटली यहाँ पर Official website का लिंक है, यानी Official Notification का, आप इसे डाउनलोड करके अच्छे से आप रीड कर सकते हैं। मैं पहले बता दूँ ये वैकेंसी जितने भी कैंडिडेट हैं वो डेपुटेशन कैंडिडेट के लिए एलिजिबल हैं। तो चलिए मैं एक ओपन करके आपको दिखाने वाला हूँ। यहाँ पर यहाँ पे जो कोई भी आपको ओपन करना है और ये रहा Official Notification. इसी तरह सारे नोटिफिकेशन आप इसे चेक कर सकते हो। यहाँ पर जितनी भी पोस्ट है देख सकते हैं, नंबर ऑफ वैकेंसी एक वैकेंसी है जो कि यहाँ पे डिप्टी जनरल मैनेजर ट्रैफिक के लिए यहाँ पे पोस्ट ग्रेड यहाँ पे कोड देख सकते हो और ट्रैफिक के लिए वैकेंसीज आउट की गई। Essential B BTech civil engineering होनी चाहिए, प्लानिंग जो कि आपका होता है फ्रॉम गवर्नमेंट रिक्वायरमेंट कुछ भी, या फिर पोस्ट ग्रेजुएट होना चाहिए आपका प्लानिंग ट्रैफिक में। तो यहाँ पर जितने भी mandatory working knowledge of cube of similar software, यानी कि सब में यहाँ पर जितने भी आप अप्लाई कर रहे हो इसमें इसका वर्किंग ट्रैफिक वर्किंग नॉलेज आपके पास होना चाहिए। साफ सुथरा बात करूँ तो इसमें कोई भी गवर्नमेंट हो पीएसयू सेक्टर में आपका काम किया हुआ होना चाहिए, तभी आप डिप्टी जनरल मैनेजर के लिए अप्लाई कर सकते हो। पे स्केल आप देख सकते हो सत्तर हज़ार से लेकर दो लाख के बीच में आपको मिलने वाली है। एज लिमिट 45 ईयर यहाँ पे हाईएस्ट रखा गया, यानी कि मैक्सिमम। नेक्स्ट है यहाँ पे असिस्टेंट मैनेजर यहाँ पे डिपोट डिजाइन के लिए है, एक वैकेंसीज है। क्वालिफिकेशन यहाँ पर देखते हो थ्री ईयर का डिप्लोमा इंजीनियरिंग होना चाहिए, ये गवर्नमेंट रिकॉग्नाइज्ड बोर्ड द्वारा, याद रहे। फिर है बी बीटेक सिविल इंजीनियरिंग, वो भी अप्लाई कर सकते हैं, इसमें भी मैंडेटरी यहाँ पर सिमिलर रखा गया है। सैलरी आप देख सकते हो पचास हज़ार से लेकर एक लाख साठ हज़ार के बीच में मिलेगी। सैलरी की आप चिंता मत करो, DMRC में जॉब करना आपको कितनी बड़ी अपॉर्चुनिटी लग सकती है और कितनी हाईएस्ट सैलरी जाती है यहाँ की। लेकिन इतना आपको ध्यान हो, आप पद के लिए यानी पोस्ट के लिए आप एलिजिबल हो तभी अप्लाई कीजिए। यानी कि आप इस पोस्ट के लिए अगर अप्लाई करना चाहते हो तो आपको पीएसयू या फिर गवर्नमेंट सेक्टर में काम किया होना, यानी कि एक्सपीरियंस कैंडिडेट ही एलिजिबल है और वो अप्लाई कर सकते हैं। बात करें कितना एक्सपीरियंस होना चाहिए तो पाँच साल का मिनिमम एक्सपीरियंस होना चाहिए डिप्टी मैनेजर के लिए, और असिस्टेंट मैनेजर जो असिस्टेंट मैनेजर के लिए इसमें दो साल का होना चाहिए गाइस। यहाँ पर सिलेक्शन प्रोसेस आप मिल जाएगा, इंटरव्यू या फिर मेडिकल यहाँ पे एग्जामिनेशन होने वाला है, इंटरव्यू बेसिस होगा और मेडिकल एग्जाम तो होगा ही, ये सिमिलर है। और उसके बाद यहाँ पर जो और एप्लीकेशन फॉर्म गाइस इसका ऑफिशियल आपको मिलेगा, यानी कि ऑफलाइन सेंड करना है। ऑफलाइन फिल करने के बाद सारे डॉक्यूमेंट्स को, ये रहा आपका यहाँ पर ऑफिशियल जो अपडेट है एड्रेस का, यहाँ पे आपको स्पीड पोस्ट के जरिए आपको सेंड करना है। याद रहे जो भी आप यहाँ पे पोस्ट कर सकते हैं वो आपको इकतीस जुलाई से पहले सेंड करना। गाइस ये रहा इसका फॉर्म, इसे प्रिंट आउट आप निकाल लीजिएगा। प्रिंट आउट निकालने के बाद मैनुअली फिल करना है, उसके बाद डॉक्यूमेंट्स के साथ आपको सेंड करना है। बिल्कुल इसी तरह कई सारे नोटिफिकेशन यहाँ पे जारी की गई, कई सारी वैकेंसीज है, उसी तरह आपको यहाँ पे चेक कर लेना है और वहाँ पे आपको अप्लाई करना। और यहाँ पे आप चेक कर सकते हो, मान लीजिए फिर मैं ये दूसरा ओपन करता हूँ तो इसी तरह मान लीजिए एक मैं एप्लीकेशन ये ओपन किया, यहाँ पर जो जनरल मैनेजर देख सकते हैं आर एस डिपोट के लिए जो है वैकेंसीज निकाली गई है। यहाँ पर आपको सैलरी मिल जाएगी, यहाँ पे कॉन्ट्रैक्ट बेसिंग मिल जाएगी। एक्सपीरियंस यहाँ पे दिखाया गया है। बिल्कुल इसी तरह आपको सिलेक्शन सेम टू सेम होने वाला है, यानी कि आप जितनी भी पोस्ट के लिए आप एलिजिबल हो ये ओपन करके आप देख लीजिएगा। टोटली यहाँ पे डेपुटेशन कैंडिडेट ही एलिजिबल हैं, मतलब कि फ्रेशर कैंडिडेट यहाँ पर अप्लाई नहीं कर सकते। टोटली जितने भी कैंडिडेट हैं एक्सपीरियंस हैं उस वर्किंग नॉलेज में कम से कम पाँच साल का, तभी आप एलिजिबल हो। इतना आप याद रखें, मैं पहले भी बता चुका हूँ, फ्रेशर कैंडिडेट अप्लाई यहाँ पर आप नहीं कर सकते हो। फॉर्म फिल ओनली यहाँ पे ऑफलाइन करना है, भेजना है वही एड्रेस पे सेम टू सेम जो भी नोटिफिकेशन आप ओपन करोगे सेम टू सेम ये एड्रेस एड्रेस आपको मिल जाएगी। उसके बाद यहाँ पे डॉक्यूमेंट्स के साथ आपको सेंड करना है। तो गाइस बिल्कुल इसी तरह से आपको बेसिक इंटरव्यू के लिए बुलाया जाएगा, फिर आपको यहाँ पर इंटरव्यू की डेट आएगी और आपको इंटरव्यू देना। फाइनली एग्जाम कहीं नहीं होने वाला है, नहीं आपको यहाँ पर कोई भी एप्लीकेशन फ़ी लगने वाला है। होपफुली गाइस वीडियो पसंद आएगी, लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों तक शेयर कीजिएगा। कहीं पर भी डाउट हो, एडिटेशन हो, आप कमेंट कर सकते हो, आपकी हेल्प की जाएगी। अदरवाइज हमारे चैनल पे पहले बार विजिट कर सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा। इसी तरह गवर्नमेंट जॉब की पल पल की अपडेट पाने के लिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।